जब हम लोग असम की राजनीति की बात करें और अपने देश की राजनीति की बात करें, उसमें अगर हम लोग सर्बानंद सोनोवाल के बारे में बात ना करें, ये संभव ही नहीं है। और आप सभी जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के एक कद्दावर नेता माने जाते हैं और आप देखेंगे असम के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। क्या रह चुके हैं? मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। और इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने देख भी रहे होंगे। क्या देख रहे होंगे? देख भी रहे होंगे। और ये हैं आपके सर्बानंद सोनोवाल। अगर हम लोग इनके नाम की बात करें तो सर्बानंद सोनोवाल इनका नाम है और उपनाम है इनका सर्बानंद सोनोवाल। और आप सभी जानते हैं उपनाम का कहने का मतलब है कि आपकी मार्कशीट में आपने देखा होगा आपका एक वास्तविक नाम लिखा रहता है। घर में आप लोगों को प्यार से कोई कुछ किसी नाम से बुलाता है, समझ रहे हैं। अगर हम लोग इनके जन्म की बात करें तो इकतीस अक्टूबर 31 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को उन्नीस सौ बासठ को इनका जन्म होता है। असम के डिब्रूगढ़ में इनका जन्म हुआ था। इनके पिता की बात करें तो जी, जीवेश्वर सोनोवाल इनके पिता का नाम, दिनेश्वरी सोनोवाल इनकी माता का नाम है। क्या है? दिनेश्वरी सोनोवाल इनकी माता का नाम है। और आप देखेंगे इनकी शिक्षा की अगर हम बात करें तो बीए डिब्रुगढ़ यूनिवर्सिटी से इन्होंने बीए किया हुआ है। क्या किया हुआ है? बीए किया हुआ है। और एलएलबी गुवाहाटी गुवाहाटी यूनिवर्सिटी से इन्होंने कानून की पढ़ाई भी प्राप्त की हुई है। संचार और पत्रकारिता की डिग्री गुआ, गुआ गुवाहाटी यूनिवर्सिटी से इन्होंने प्राप्त की है। और आप सभी जानते हैं इनकी राजनीतिक पार्टी कौन सी है? भारतीय जनता पार्टी है। बीजेपी से जुड़े हुए हैं, बीजेपी के नेता हैं। अगर हम लोग इनके राजनीतिक सफर की बात करें, राजनीतिक यात्रा की बात करें तो असम गण परिषद की student student wing of all Assam student union और पूर्वोत्तर के राज्यों में असर रखने वाले नॉर्थ ईस्ट स्टूडेंट्स यूनियन के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। उसके बाद आप देखें कि भाजपा में जुड़ने से पूर्व असम गण परिषद के सदस्य भी रहे हैं और उन्हें ऑल असम स्टूडेंट यूनियन के द्वारा आईएमडीटी बिल को हटाने के प्रयास किए जाने पर असम का जातीय नायक का सम्मान भी दिया गया था। क्या दिया गया था? सम्मान भी दिया गया था। 2001 में वे असम गण परिषद के उम्मीदवार के रूप में सर्वप्रथम विधानसभा के सदस्य निर्वाचित हुए। फिर आप देखेंगे 2004 में प्रथम बार लोकसभा के सदस्य के रूप में भी निर्वाचित हुए थे। और आप सभी को बता दूं कि देखिए जो विधानसभा चुनाव होता है ना, और जिसमें विधायक का चुनाव होता है, जिसे आप लोग एमएलए भी कहते हैं। क्या कहते हैं? एमएलए कहते हैं। इसका चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। और अगर आपकी उम्र भी 18 साल हो चुकी है तो आप लोग भी वोट डालने जाते होंगे। और अगर आपको विधानसभा का चुनाव लड़ना है, विधायक का चुनाव लड़ना है, तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। और अगर आप लोगों को लोकसभा सदस्य का चुनाव लड़ना है तब भी आपकी उम्र 25 साल होनी चाहिए। और असम की बात करें, देखिए असम में कितनी विधानसभा सीटें हैं, तो ये आपको देखने को मिलेगा असम, और इसकी राजधानी आप सभी जानते हैं दिसपुर है। और 26 जनवरी 1950 को इसे राज्य बनाया गया था। और विधानसभा में 126 सीटें हैं, राज्यसभा में 7 सीटें हैं, लोकसभा में 14 सीट आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, तो ये भी याद रखा करिएगा। फिर आप देखेंगे कि मोरान के से विधायक और बाद में डिब्रुगढ़ और लखीमपुर से सांसद रहने, रहने के साथ ही वे असम में गृह मंत्री और उद्योग वाणिज्य मंत्री का नेतृत्व भी संभाल चुके हैं। वे निजी तौर पर फुटबॉल और बैडमिंटन खिलाड़ी भी रह चुके हैं। पूर्वोत्तर में फुटबॉल प्रेम के प्रभाव से कोई अपरिचित नहीं होगा। 2011 में वे असम गण परिषद से अलग हो गए और भारतीय जनता पार्टी से बीजेपी से जुड़ जाते हैं। और उनके बीजेपी में आते ही उन्हें कार्यकारिणी सदस्य बनाया गया और वे असम बीजेपी के प्रवक्ता भी रहे हैं। क्या रहे हैं? प्रवक्ता भी रहे हैं। 2012 और 2014 में दो बार असम भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष भी रहे हैं। 2014 में संपन्न सोलहवीं लोकसभा के चुनाव में वे लखीमपुर से भाजपा के उम्मीदवार के रूप में निर्वाचित भी हुए थे। और नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली केंद्रीय मंत्रिमंडल में उन्हें खेल एवं युवा मंत्रालय भारत युवा मंत्रालय भारत सरकार के अंतर्गत खेल व युवा मामलों की राज्य मंत्री का पद भी दिया गया था, स्वतंत्र प्रभार। केंद्रीय खेल मंत्री के रूप में इनका कार्यकाल 26 मई 2014 से 23 मई 2016 तक रहता है। इसके बाद आप देखेंगे 2016 में असम में भाजपा की ऐतिहासिक ऐतिहासिक जीत होने के बाद पीएम नरेंद्र मोदी ने सर्बानंद सोनोवाल को मुख्यमंत्री पद से के लिए चुना। और आप सभी जानते हैं कि भारी बहुमत मिलता है असम में कांग्रेस किसे, भारतीय जनता पार्टी को, और इन्हें मुख्यमंत्री बनाया जाता है। 2021 में वह माजुली से असम विधानसभा के लिए फिर से चुने जाते हैं। उन्होंने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दिया और उनके उत्तराधिकारी के रूप में हेमंत बिस्वा शर्मा के नाम का प्रस्ताव रखा गया था जब 2021 में आपके असम में विधानसभा चुनाव हुए थे। 7 जुलाई 2021 को जब कैबिनेट में बदलाव हुआ तो वे दूसरे मोदी मंत्रालय में बंदरगाह, जहाजरानी और जलमार्ग मंत्री और आयुष मंत्री बनाए गए थे। और इनसे कुछ ये भी अवैध जो घुसपैठ के विरुद्ध इन्होंने कई पहलें भी की हुई हैं। देखिए क्या रहता है कि आप सभी जानते हैं कि जो हमारे पड़ोसी हैं, चाहे पाकिस्तान हो, अफगानिस्तान हो, चीन हो, नेपाल हो, भूटान हो, बांग्लादेश हो, म्यांमार हो, श्रीलंका हो, अगर यहाँ के नागरिकों को छूट दी जाए कि आप किस देश में प-, रहना पसंद करोगे तो वो भारत को चुनेंगे, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि इन देशों में लोगों के अधिकारों का क्या हाल है। बांग्लादेश से आप देखते हैं कि असम में आते रहते हैं, इस तरह से म्यांमार से भी और भूटान से भी लोग आते रहते हैं, तो उसी को घुसपैठ की बात हो रही है।
तो असम में बांग्लादेश के नागरिकों का अवैध स्थानांतरण हमेशा से ही विवादित रहा है। बांग्लादेशी नागरिकों को अवैध रूप से भारत में आने से रोकने के लिए illegal migrants determination by tribunal act उन्नीस सौ तिरासी अस्तित्व में आया और यह एक्ट भारत सरकार और all India all student union के बीच हुआ था। इस एक्ट के खिलाफ लंबे समय से एंटी फॉरेन आंदोलन का चल रहा था। इस एक्ट के अनुसार असम में अवैध रूप से रह रहे बांग्लादेशी नागरिकों को असम में रहने की अनुमति दी गई थी। यह कानून उन विदेशी नागरिकों पर लागू होता था जो 25 मार्च 1971 के बाद असम में बसे थे। उन्होंने ही असम में बांग्लादेशी घुसपैठ मामले को सुप्रीम तक कोर्ट तक ले जाने की अगुवाई भी की थी और कोर्ट ने इस एक्ट को खत्म करने का आदेश भी दिया था। कोर्ट ने इस कानून को गलत ठहरा था और बांग्लादेशी नागरिकों को असंवैधानिक करार दिया था और इन हालातों में उन्हें राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का भी पूरा समर्थन मिला था। किन्हें? सर्बानंद सोनोवाल को। और आप सभी जानते हैं कि इस तरह के मुद्दे उठाकर ही आप लोग राजनीति में काफ़ी सफलता पा पाते हैं और सक्सेस हो पाते हैं, आगे बढ़ पाते हैं। तो यही हाल है अभी तक का तो सर्बानंद सोनोवाल का। आने वाले समय में इनकी किस तरह की राजनीति रहती है, क्या करते हैं, कौन-कौन से पद मिलते हैं, इसके बारे में हम लोग भविष्यवाणी नहीं कर सकते हैं। और इसके बारे में जानने के लिए सबसे अच्छी बात यही होती है कि कम से कम आप लोग एक न्यूज़पेपर फॉलो करते रहा करिएगा, देश दुनिया के बारे में जानते रहा करिएगा, हमारे देश की राजनीति में क्या हो रहा है, दुनिया भर में क्या हो रहा है। चलिए, आपके मन में भी किसी का नाम हो, किसी के बारे में जानने की दिलचस्पी हो तो ज़रूर आप लोग नाम बताइएगा, उन पर भी हम लोग बात कर लेंगे, उनके बारे में भी जान लेंगे। फिलहाल आप लोग एंजॉय करिएगा और देश के नेताओं के बारे में जानते जानते रहना चाहिए। मुझे लगता है आपको मालूम होना चाहिए कि आपका नेता कितना पढ़ा लिखा है, उसका पारिवारिक बैकग्राउंड क्या रहा है, और उसकी राजनीतिक यात्रा किस तरह से रही है, कितना सफल रहा है। ठीक है।